कभी कभी सिंदगी में बड़ी भयानत चीजे होती हैं अच्छे लोगों के साथ जिंदगी बहुत बुरा करती हैं कभी कभी दिल दहल जाता है ऐसे हाथ से होती हैं कभी कभी सलब पता ही नहीं चलता लाइफ में चल क्या रहा है जो कर रहा हूँ वो सही है या गलत जिस रास्ते पर चल रहा हूँ वो सही है या गलत अगर आपके जीवन में भी एडार्क फेस चल रहा है ना तो ठीक है ठीक है अगर यह अंधकार तुम अंदर तक महसूस कर रहे हो जब मुसीबतें बाधाएं एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक लगातार आती रहती है ना तो ऐसा लगता है मानो कोई हमारा पीचा कर रहा है कोई हम पर हमला कर रहा है कोई हमारे मकसद पर लगातार चोट कर रहा है हमें हमेशा इसमें छुपी सीख को समझना है जो होना है वो तो होना ही है अब सवाल यह है या तो हसस कर या फिर रो रोकर जब भी ऐसी बुरी चीजे होती है तब तुम क्या करते हो क्या इसी स्थिती में तुमने क्या महसूस किया और कैसे इस स्थिती को संभाला यह सब को बताओगे क्या तुमें एक बार गिर गए तो गिरे रहोगे क्या तुम इस स्थिती का सामना पूरे सास के साथ करोगे संकल्प के साथ आज हर तरफ अंदकार है तो उसे एक्सेप्ट करो यार कि ये बुरा फेस है भागो मत भाग लो बस चैलेंज की तरफ बढ़ो उसे मुडो मत कोई माइने नहीं रखता कि क्या फेस कर रहे हो बस चलते रहो वो एक कदम सरूर उठाओ हर दिन कैसा महसूस कर रहे हो डेसन मैटर बस उठो और चल पढ़ो वो एक कदम और एक पात याद रखना कि हालात बद से बदतर क्यों न हो जाए बस किसी के भी सामने हाथ मत फैला उस खुदा के अलावा किसी के भी सामने मत जुकना बस रुकना मत जिजकना मत पाउज लेना मत वो एक कदम दूसरे कदम के आगे रखते चले जाओ वो एक कदम जरूर उठाओ और चल पड़ो मेरे साथ हम दोनों साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे और साथ लड़ेंगे इस लड़ाई को और जीतेंगे भी हम ही चाहे मन्जिल मिले या ना मिले राह मिले या ना मिले लेकिन जीतेंगे हम ही पता है क्यों क्योंकि हमारी रूह कभी भी सरंडर नहीं करेगी और यही असनी जीत है और जब पता हो कि हार निश्चित है ऐसी सिचुएशन में भी डटे रहना और खड़े होकर लड़ना ही जीत है झाल